हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में 34 साइज़ का बैक नेक डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी डीप नेक पर। तो देखिए, मेरा अस्तर का कपड़ा है। अस्तर के कपड़े को सबसे पहले हम इस तरीके से फोल्ड करके रख लेंगे और अगर नीचे से कपड़ा सीधा नहीं है तो सबसे पहले एक लाइन ड्रॉ करके हमने कपड़े को सीधा कर लेना है और इसके बाद टोटल लेंथ लेनी है। तो जितनी भी लेंथ आपको तैयार रखनी है उसमें एक इंच मार्जिन का प्लस करके और टोटल लेंथ आप यहाँ पर लीजिएगा। टोटल लेंथ मैंने रखी है चौदह इंच, तेरह इंच लंबाई मुझे इसकी तैयार रखनी है और डीप नेक के हिसाब से थर्टी फोर साइज़ के लिए शोल्डर पाँच इंच रखे हैं, आर्म होल लेने हैं साढ़े पाँच इंच। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पर शोल्डर एंड आर्म होल की लाइन बना ली है। चेस्ट का चौथा भाग लेंगे साढ़े आठ इंच और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेंगे मार्जिन के लिए। चेस्ट की लाइन यहाँ पर ड्रॉ कर लेंगे। इसके बाद देखिए मैंने लिया है नीचे कमर का मेजरमेंट। कमर है अट्ठाईस इंच, उसका चौथा भाग लेंगे सात इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और एक इंच एक्स्ट्रा और लिया है कमर की प्लेट्स के लिए। मार्किंग पूरा करने के बाद हमने आर्म होल की गोलाई यहाँ पर देनी है सवा एक इंच पर। अस्तर के ऊपर मैंने इसका कटिंग कर लिया है। अब लेना है गले का मेजरमेंट। गले की जो वेट है वो रखी है मैंने यहाँ पर सवा दो इंच, आप दो इंच भी ले सकते हैं। गले की टोटल लंबाई रखी है मैंने पौना दस इंच। तो गले की जो लेंथ है वो आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा करके ले सकते हैं। और इस तरीके से यहाँ पर एक चौकोर बॉक्स बनाएंगे और इसके बाद गले का शेप ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं स्केल से नीचे की तरफ शेप दे रही हूँ और ऊपर की तरफ से थोड़ा सा गोलाई देते हुए यहाँ पर मार्किंग करेंगे। गले की लंबाई चौड़ाई आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा करके ले सकते हैं। अब हमने गले को कट कर लेना है इस तरीके से। और मैं इसमें पेपर पेस्टिंग का यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास नहीं है तो आप सिंपल सिलाई लगाकर पलट सकते हैं गले को। अब मैं इसे कटिंग कर रही हूँ मेन फैब्रिक पर। मेन फैब्रिक पर मैंने इसकी कटिंग कर ली है और इसके बाद देखिए अब लेना है पेपर पेस्टिंग। पेपर पेस्टिंग को डबल करते हुए हमने नीचे की तरफ रख लेना है और एज it is यहाँ पर मार्किंग कर देनी है। इस तरीके से पेपर पेस्टिंग को रखेंगे और यहाँ पर मार्क कर लेंगे। मार्किंग करने के बाद बाहर की तरफ से एक इंच पेपर पेस्टिंग को एक्स्ट्रा लेते हुए हमने कटिंग कर लेना है। अब देखिए मैंने यहाँ पर अस्तर का एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है। अगर आपके पास नहीं होता है तो आप इस तरीके से कपड़े को जोड़ लगाकर भी यहाँ पर कर सकते हैं और इसके ऊपर अटैच कर सकते हैं। और इतना फैब्रिक भी नहीं होता है तो आप अस्तर वाले पार्ट के ऊपर ही इसे अटैच कर सकते हैं। तो मैंने चारों तरफ से सिलाई लगाकर इसे अटैच कर दिया है कपड़े के साथ और एक्स्ट्रा फैब्रिक को भी कट करके निकाल दिया है। छोटे कट यहाँ पर लगा लेंगे इस तरीके से और हमने इसे फोल्ड कर लेना है। तो बाहर की तरफ से फैब्रिक को फोल्ड करेंगे।
नेक को मैंने तैयार कर लिया है। इसके बाद हमें लेना है यहाँ पर मेन फैब्रिक। मेन फैब्रिक और अस्तर के कपड़े को साथ में अटैच कर लेंगे। इस तरीके से रखना है और इसे सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगाने से पहले मैं इसके ऊपर पिन अटैच कर रही हूँ। सिलाई सबसे पहले हमें गले के ऊपर लगानी है। ये देखिए, अच्छे से नेक के ऊपर सिलाई लगा ली है और अब मैं बाहर की तरफ से सिलाई लगा रही हूँ इसके ऊपर। बाहर वाली सिलाई लगाते समय आप कपड़े को अच्छे से फिनिशिंग करते जाएं और सिलाई लगाते जाएं इस तरीके से। सिलाई लगाकर मैंने इसे पूरा कर लिया है। अब जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे हमने कट करके निकाल देना है। तो इस तरीके से कपड़े को कट कर लेंगे। बाहर की तरफ से भी फैब्रिक को कट करेंगे। अब देखिए यहाँ पर सिलाई लगानी है तो नीचे की तरफ इसे रखेंगे इस तरीके से और दोनों तरफ से बराबर करते हुए पिन के साथ हमने इसे अटैच कर लेना है। पिन मैंने लगा दी है। अब इसके बाद सिलाई लगाएंगे तो एक पैर का मार्जिन लेते हुए अच्छे से फिनिशिंग के साथ हमने सिलाई लगानी है यहाँ पर। ये देखिए मैंने यहाँ पर सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लिया है और इसके बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देंगे। बीच में से सारा ही फैब्रिक मैंने कट करके निकाल दिया है और इसके बाद हमने छोटे कट यहाँ पर लगा लेने हैं। पूरे ही नेक के ऊपर कट लगाएंगे इस तरीके से। कट लगाने के बाद एक सिलाई देखिए मैं गला पट्टी को इस तरफ करते हुए पट्टी के ऊपर लगा रही हूँ। तो पूरी पट्टी पे इस तरीके से सिलाई लगा लेंगे। इससे गले में अच्छी फिनिशिंग आती है और बहुत ही आसानी से अंदर की तरफ फोल्ड हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लिया है। अब इसे करेंगे अंदर की तरफ फोल्ड इस तरीके से। फोल्ड करने के बाद एक सिलाई हमने ऊपर की तरफ से भी लगा लेनी है इसके ऊपर। ये देखिए सिलाई लगाकर मैंने इसे पूरा कर लिया है। सेंटर से कपड़े को फोल्ड करना है और चार इंच की लंबाई में यहाँ पर प्लेट्स लगानी है। तो दोनों ही तरफ इसी तरीके से हमने प्लेट्स लग, अटैच कर लेनी है।
अब लगाना है नीचे की तरफ कमर पट्टी। तो नीचे से आधा इंच का मार्जिन लेते हुए हमने पट्टी को अटैच कर लेना है इस तरीके से, और एक सिलाई पट्टी को इस तरफ करते हुए पट्टी के ऊपर लगा लेनी है। पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे और एक सिलाई ऊपर फिनिशिंग के साथ लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद अब मैं इसे डबल फोल्ड कर रही हूँ और इस तरीके से देखिए हमने यहाँ पर मार्किंग करनी है डिज़ाइन बनाने के लिए। तो जो नीचे वाला शेप है इसे आर्म होल्स तरफ मिला देना है। एक तरफ से मैंने कर लिया है, दूसरी तरफ से भी इसी तरीके से मार्क कर लेंगे। यहाँ पर इसे बिल्कुल सीधा करते हुए यहाँ पर हमने मिला देना है। अब देखिए मैंने डेढ़ इंच की चौड़ाई में यहाँ पर एक पट्टी ली है और इसे हमने फोल्ड करना है। तो इस तरीके से करेंगे पट्टी को फोल्ड और यहाँ पर सीधी सिलाई लगाएंगे। पट्टी को फोल्ड करते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। एक तरफ से मैंने सिलाई लगा ली है, अब मैं दूसरी तरफ से लगा रही हूँ इसके ऊपर। दोनों तरफ से सिलाई लगाने के बाद छोटे पीसेस में इसे कट कर लेने हैं इस तरीके से। सभी पट्टियाँ मैंने कट कर ली हैं और इसी तरीके से मैंने एक और पट्टी बना ली थी दोनों तरफ ये पट्टियाँ अटैच करने के लिए। तो एक एक करके पट्टी को हमने यहाँ पर गले की तरफ लगाना है। हाफ हाफ इंच का गैप मैंने यहाँ पर रखा है पट्टियों के बीच में। दोनों ही तरफ देखिए मैंने यहाँ पर पट्टियाँ अटैच कर ली हैं। दोनों तरफ से पट्टियों को लगाने के बाद नीचे मैं फ्रिल का डिज़ाइन बना रही हूँ। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर ये लंबी पट्टी कट करके रखी है और इसकी चौड़ाई मैंने रखी है साढ़े तीन इंच की। लंबाई में ये डेढ़ मीटर है। तो आपको यहाँ पर अच्छी लंबी पट्टी लेनी है क्योंकि फ्रिल बनाने के बाद पट्टी बहुत ही ज़्यादा छोटी रह जाती है। तो अच्छे से इसे जोड़ लिया है मैंने। अब इसे फोल्ड करते हुए सिलाई लगाना है। तो पट्टी को फोल्ड करते जाएंगे और यहाँ पर एक सीधी सिलाई लगाते जाएंगे। आप चाहें तो प्रेस करके भी इसे फोल्ड कर सकते हैं। पूरी ही पट्टी को सीधी सीधी सिलाई लगा देनी है, बीच में सल नहीं आने चाहिए। ये देखिए, नहीं तो उसमें फ्रिल फिर अच्छी नहीं लगती है। एक्स्ट्रा कपड़ा जो धागे निकल रहे हैं इसे मैंने साइड में से कट करके निकाल दिया है। अब इस पट्टी की हमने फ्रिल बनानी है। तो फ्रिल आप बिल्कुल एक जैसी ही बनाना, बनाना है हमें यहाँ पर। पट्टी को फोल्ड करते जाएंगे और इसकी फ्रिल बनाते जाएंगे इस तरीके से।
ये देखिए, मैंने यहाँ पर पट्टी को फ्रिल बना दिया है। अब मैं एक्स्ट्रा फैब्रिक जो निकल रहा है बाहर की तरफ इसे कट करके निकाल रही हूँ। कपड़े के एक्स्ट्रा पार्ट को मैंने कटिंग कर दिया है। इसके बाद हमें फ्रिल को यहाँ पर अटैच कर देना है। गले के बिल्कुल पास से रखा है, जहाँ पर मैंने मार्किंग की थी वहाँ पर रखेंगे और इस तरीके से सिलाई लगाकर इसे अटैच कर देंगे। दोनों तरफ से मैंने अच्छे से सिलाई लगा दी है और एक्स्ट्रा फ्रिल जो थी उसे भी कट करके निकाल दिया है। अब देखिए मैं यहाँ पर लेस अटैच कर रही हूँ, तो लेस को हमने यहाँ पर रखना है और एक सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ तक लेस को अटैच करने के बाद मैंने लेस को कट कर दिया है और दूसरी तरफ से भी इस पर सिलाई लगा दी है। इसी तरीके से कप, यहाँ पर गले के दूसरे भाग पर भी हमने लेस को अटैच कर देना है। दोनों तरफ लेस अटैच करने के बाद अब मैं नीचे की तरफ भी लेस अटैच कर रही हूँ। तो ये जो फ्रिल हमने लगाया है इसका मार्जिन पूरा कवर हो जाएगा लेस के साथ। और यहाँ पर देखिए बीच में एक प्लेट्स बना दी है ताकि जो गला हमने बनाया है उसका शेप बराबर से दिखे। तो मैंने अच्छे से सिलाई लगाकर लेस को यहाँ पर अटैच कर दिया है। और ये जो मैंने पट्टियाँ लगाई हैं इसके अंदर आप मोती अटैच कर सकते हैं या फिर डोरी अटैच कर सकते हैं। तो मैंने ली है सेम कलर की यहाँ पर रेडीमेड वाली डोरी, आप कपड़े की बनाकर भी लगा सकते हैं। डोरी को अटैच करने के बाद मैंने बराबर से यहाँ पर सेट कर दिया है। नीचे वाली जो डोरी है वो आपको नीचे बैक पार्ट के साथ अटैच कर लेनी है और जो ऊपर वाली डोरी बची है इसे आपको शोल्डर, फ्रंट के शोल्डर के साथ अटैच करना है। जब आप अपने ब्लाउज़ का शोल्डर अटैच करेंगे तो उसी के साथ ये पट्टी भी अटैच हो जाएगी। एक्स्ट्रा पट्टी को, एक्स्ट्रा जो डोरी है इसे कट करने के बाद हमने दोनों तरफ अच्छे से सिलाई लगा देनी है। इसी के साथ मेरा आज का ये नेक डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, आपको आज का ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।